Evening everyone, I hope you all are well. खुशखबरी की बात यह है कि अब हम लोग दिन ब दिन हमारी यूट्यूब फैमिली बढ़ती चली जा रही है और we have now 200 people with us. 200 is a big and a good ratio. अब हम लोग 200 सब्सक्राइबर्स के साथ इस चैनल पे आ गए हैं। मैं ये उम्मीद करता हूँ ये सब्सक्राइबर और बढ़ेंगे और आप लोग और एंजॉय करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज अपना सेकंड लेक्चर। क्या क्या पढ़ेंगे? पढ़ेंगे structure of HTML, tags in HTML, heading tag, practical of first program. जी हाँ, आपने सही सुना, प्रैक्टिकल ऑफ फर्स्ट प्रोग्राम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले पार्ट से कि क्या रहता है स्ट्रक्चर। पिछली बार हम लोगों ने ब्रीफ हिस्ट्री पढ़ा था एचटीएमएल के बारे में कि एचटीएमएल किस तरीके से आई। अब देखते हैं कि कोडिंग जो है वो हम किस तरीके से किस फॉर्म में लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं इन दोनों ब्रैकेट में एचटीएमएल, फिर आप लिखेंगे हेड, हेड के अंदर आएगा टाइटल, टाइटल में आप जो भी प्रोग्राम लिखना चाहते हैं जैसे माय फर्स्ट प्रोग्राम, वो इसके बीच में आएगा, टाइटल क्लोज हो जाएगा, फिर हेड क्लोज होगा, ये क्लोजिंग टैग है हेड का। फिर हम जाते हैं बॉडी पे, बॉडी ओपन हुआ, यहाँ पर आप लोग जो अभी नए नए टैग सीखोगे, टैग बेस्ड लैंग्वेज है, नए नए टैग सीखोगे, वो टैग्स आपके यहाँ आएंगे। फिर बॉडी क्लोज होगी, फिर एचटीएमएल क्लोज होगा। तो चलिए आगे चलते हैं। तो ये आप जो देख रहे हैं ये पूरा पार्ट जो है ये स्ट्रक्चर है और ये सारे प्रोग्राम में फॉलो होगा, इसे आप चेंज नहीं कर सकते, ये आपको एज इट इज फॉलो करना। देखिए पढ़ते हैं टैग्स क्या होता है। बेसिकली कोई भी लैंग्वेज होती है तो उसमें क्या होता है, जब भी हम कोई लैंग्वेज पढ़ते हैं तो उसमें किस तरीके से हम लैंग्वेज में कोड बनाते हैं उसके बारे में कोई बात होती है। अब जैसे इसमें टैग्स क्या होता है, देखिए दो टाइप के टैग होते हैं एचटीएमएल में। पहला कंटेनर टैग, ये टैग वो टैग होते हैं जिसमें ओपनिंग भी होती है और क्लोजिंग भी होती है। जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा था एच वन टैग है, ये हमारा हेडिंग टैग है, इसमें ओपनिंग ब्रैकेट भी है और क्लोजिंग ब्रैकेट भी, इसे हम बोलते हैं कंटेनर टैग। फिर हमारा आता है एम्प्टी टैग, ये ऐसे टैग्स होते हैं जिसमें सिर्फ ओपनिंग होती है और क्लोजिंग नहीं होती है। अब हम याद कैसे करें कि कंटेनर टैग क्या होते हैं और एम्प्टी टैग क्या होते हैं। देखिए कंटेनर, कंटेनर यानी कि कोई प्लास्टिक का डिब्बा। अब हम उसको कंटेनर में कोई चीज़ रखेंगे तो उसे बंद करके रखेंगे ना, तो उसमें ओपनिंग भी है और क्लोजिंग भी है। और अगर एम्प्टी है, खाली है, तो खाली डिब्बे को आपने ऐसे ही रख दिया तो वो सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर क्या है, ओपनिंग है। तो ओपनिंग एंड क्लोजिंग। इस तरीके से याद रखिए, कंटेनर टैग में ओपनिंग भी होती है, क्लोजिंग भी होती है और एम्प्टी में सिर्फ और सिर्फ ओपनिंग होती है। अब बात करेंगे, आज हम पहला टैग सीखते हैं अपना जिससे हम कोडिंग करने वाले हैं, वो है हमारा हेडिंग टैग। देखिए हेडिंग HTML में हेडिंग के छह साइजेस हैं। सबसे बड़ा साइज जो है वो H1 है और सबसे छोटा साइज जो है वो H6 है। क्योंकि इसमें ओपनिंग भी है और क्लोजिंग भी है तो ये कंटेनर टैग्स होते हैं और H1 से लेकर H6 तक आपके वेरियस हेडिंग साइज होते हैं। अभी जब आप प्रोग्राम बनाओगे अपने आगे की वीडियो में तब आपको ये और अच्छे से समझ में आएगा। चलिए चलते हैं आप प्रोग्रामिंग की तरफ और बनाते हैं आज हम अपना पहला प्रोग्राम। तो चलिए हम अपना पहला प्रोग्राम बनाते हैं। अगर आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में बनाना है तो आप ये program as it is notepad में आ, क्या कहते हैं बनाएंगे। और अगर आपको लैपटॉप या कंप्यूटर में नहीं बनाना है, मोबाइल में बनाना है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप गूगल प्ले पे जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे notepad for HTML। जैसे आप ओपन करेंगे सेकंड नंबर पे ये नोट पैड वाला जो आ रहा है इसे इसे आप डाउनलोड कर लेंगे। छोटा सा ऐप है ये, बहुत बढ़िया ऐप है, इसे ओपन करिए। ओपन करने के बाद अब हम यहाँ पर देखिए, मैं HTML code मेरे पास पहले से मैंने टाइप करके रखा हुआ है, ये मैंने पेस्ट कर दिया। आप लोग ऐसे ही बनाएंगे, पहले HTML, फिर आप लिखेंगे हेड, हेड के अंदर आप लिखेंगे टाइटल, इसको हम सेकंड लाइन में ले आते हैं, title my first program, title close. फिर आप हेड को क्लोज कर देंगे, फिर आप बॉडी बॉडी ओपन कर देंगे। यहाँ देखिए आपका हेड टैग क्लोज हो गया, अब आ गया बॉडी टैग। फिर आप लेंगे H1, फिर H2, H3, इसी तरीके से सारे हेडिंग साइज लिख लेंगे आप और सबको क्लोज कर देंगे। और बीच में आप टेक्स्ट लिखेंगे, जो भी टेक्स्ट लिखना हो। यहाँ पर आप अपना नाम लिखना चाहो, जैसे मैं यहाँ लिख दूँ माय प्रोग्राम की जगह लिख दूँ Mohi uddin, आप जो भी चाहें लिखना चाहें, या जो भी टेक्स्ट लिखना है आप वो इन दोनों के बीच में ही लिखेंगे। फिर आप उसके बाद बॉडी बंद कर देंगे, उसके बाद आप HTML को क्लोज कर देंगे। फिर आप फाइल में जाएंगे, देखिए क्लोजिंग के लिए जो स्लैश साइन है ये बहुत ध्यान रखिएगा, कहीं अपोजिट वाला साइन मत लगा दिएगा, कहीं ये वाला ये मत लगाइएगा। क्लोजिंग का साइन जो है वो ये वाला है, याद रखिएगा। चलिए फाइल में जाते हैं, फिर हम सेव एज पे क्लिक करेंगे। मैंने यहाँ पर YouTube नाम की एक पहले से फोल्डर बना रखी है। अगर आपको क्या कहते हैं फॉर एग्जांपल आपका फोल्डर नहीं बनाया, आप न्यू पे क्लिक करके ऊपर देखिए न्यू का आइकन आ रहा है, उस पर क्लिक कर आप अपना my H T M L file करके मोबाइल में पहले से एक फोल्डर बना लेना। आप हर बार फिर आप यहाँ पर जाओगे, जैसे मैं यूट्यूब पे गया, अब मैं यहाँ लिखूँगा my first programme, ये बहुत ध्यान से लिखिए, देखिएगा लैपटॉप में भी आपको ऐसे ही सेव पे जाके वहाँ लिखना है my first program dot H T M L लिखना ज़रूरी है, याद रखिएगा लैपटॉप में dot H T M L लिखना ज़रूरी है। फिर ये यहाँ जो डॉट टी एक्स टी लिखा है इसको मैं ऑल कर दूंगा, लैपटॉप में ये ऑल करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये मोबाइल में ऑल करने की ज़रूरत है। और इसके बाद मैं क्लिक करूँगा सेव पर। अब देखिए मैं अपने फोल्डर में जाऊँगा, फाइल में जाऊँगा जहाँ पर मैंने ये सेव करा है, पीछे जाकर देखिए मैं अपने फाइल ओपन करूँगा और मैं यहाँ पहुँचूँगा यूट्यूब पर।
यूट्यूब पे मैं वहाँ पहुँचूँगा यहाँ पर। देखिए मेरी यूट्यूब करके एक फ़ाइल होगी नीचे, ये देखिए यूट्यूब फाइल्स। अब देखिए ये लिखा है my first program dot H T M L, ये आ गई मेरी फाइल। अब मैं इसमें कोई सा भी वेब ब्राउज़र ले लूँ, क्रोम ले लूँगा, और देखिए जैसे ही मैं क्रोम से इसे ओपन करूँगा, ये देखिए मेरा प्रोग्राम खुल गया। देखिए first size H one, H two, H three, H four, H five, H six. तो इसी तरीके से आप लोग भी अपना पहला प्रोग्राम बनाइए और एंजॉय करिए एच टी एम एल को। पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये वीडियो में थोड़ा सा डिले हो गया था, लेकिन नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी मोस्ट प्रोबेबली सैटरडे को मैं सेकंड प्रोग्राम के साथ लेकर आऊँगा। और तब तक के लिए मेरे चैनल पे बने रहिए, शेयर करिए, लाइक करिए। Thank you so much and I hope you all have you all have enjoy the lecture.